भर्ती घोटाला, नैनीताल कोर्ट का लिपिक काशीपुर में गिरफ्तार। Uttarakhand अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के वीपीडीओ भर्ती पेपर लीक प्रकरण में एसटीएफ ने नैनीताल कोर्ट के कनिष्ठ सहायक को गिरफ्तार किया है। आरोपी ने पूर्व में गिरफ्तार सिपाही और उसके साथी को लीक हुआ पेपर बेचा था। एसएसपी एसटीएफ अजय सिंह ने बताया कि केस में जल्द और नई गिरफ्तारियां हो सकती हैं। UKSSSC पेपर लीक की जांच एसटीएफ कर रही है। इसमें कुल 12 आरोपी अब तक गिरफ्तार कर जेल भेजे जा चुके हैं। एसएसपी एसटीएफ ने बताया कि 31 जुलाई को गिरफ्तार हुए सिपाही और उसके साथी से मिले साक्ष्यों के आधार पर महेंद्र सिंह चौहान पुत्र रामकुमार सिंह चौहान निवासी near SDM court Jaspur Khurd Kashipur, Udham Singh Nagar को पूछताछ के लिए एसटीएफ कार्यालय देहरादून लाया गया। पूछताछ में सामने आया कि महेंद्र चौहान ने लीक पेपर सिपाही अमरीश कुमार और उसके साथी दीपक शर्मा को बेचा था। आरोप है कि दीपक और अमरीश के जरिए तीनों ने जिन युवाओं को पेपर दिलाया उनसे 15 टू 15 लाख रुपए लेने की डील की गई। कुछ युवाओं से गारंटी के तौर पर चेक भी लिए गए। आरोपी महेंद्र सिंह चौहान सीजीएम कोर्ट नैनीताल में कनिष्ठ सहायक के पद पर तैनात है। बता दें कि अभी तक इस मामले में सरकारी नौकरी करने वाले तीन आरोपी जेल जा चुके हैं। वहीं आउटसोर्स के जरिए नौकरी करने वाले कई आरोपी भी जेल गए हैं। आरोपी ने एक परीक्षार्थी से अपने खाते में रकम भी जमा करवाई थी। एसटीएफ सूत्रों की माने तो पूछताछ में रामनगर स्थित Uttarakhand बोर्ड कार्यालय के एक कर्मचारी का नाम भी सामने आया है। बताया जा रहा है कि सोमवार देर रात या मंगलवार तक काशीपुर के ही रहने वाले इस कर्मचारी को भी हिरासत में लिया जा सकता है। भर्ती घोटाले में रामनगर बोर्ड का कर्मी रेडार पर। वीपीडीओ भर्ती घोटाले में काशीपुर से नैनीताल कोर्ट के कर्मी की गिरफ्तारी के बाद अब तक जिले से पांच आरोपी दबोचे हैं। काशीपुर का ही रहने वाला एक और सरकारी कर्मी और रामनगर स्थित Uttarakhand बोर्ड कार्यालय के एक कर्मचारी भी एसटीएफ की रेडार पर है। पेपर लीक मामले में रविवार तक ऊधम सिंह नगर जिले से चार गिरफ्तारी की जा चुकी थीं। इनमें सितारगंज से कोर्ट का कनिष्ठ सहायक मनोज जोशी, किच्छा के एक निजी स्कूल का शिक्षक गौरव नेगी, काशीपुर एसपी का गनर अमरीश कुमार और काशीपुर से ही दीपक शर्मा शामिल हैं। अमरीश और दीपक से पूछताछ के बाद काशीपुर के जसपुर खुर्द निवासी महेंद्र सिंह चौहान का नाम सामने आया। सोमवार को एसटीएफ ने महेंद्र को गिरफ्तार कर लिया। महेंद्र नैनीताल सीजेएम कोर्ट में कनिष्ठ सहायक है। महेंद्र घोटाले में गिरफ्तार होने वाला बारहवां आरोपी है। मामले में अब तक काशीपुर से तीन गिरफ्तारी हो चुकी है।